नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Acchi Tips यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी नौकरी में तरक्की के उपाय चींटियां को आटे में मिलाकर खिलाएं। ये एक चीज आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। घर में अक्सर हम देखते हैं कि चींटियां अचानक से बढ़ जाती है तो कभी अचानक से गायब हो जाती है। चींटियां दो तरह की होती हैं, लाल और काली। इनमें से लाल को अशुभ और काली को शुभ माना गया है। चींटियां हमारे अच्छे दिन या फिर हमारी समस्याओं को खत्म करने के लिए आती हैं। कर्ज से परेशान लोग चींटियों को चीनी और आटा डालें। ऐसा करने पर कर्ज उतरता है। शास्त्रों के अनुसार काली चींटियों को बहुत शुभ माना जाता है क्योंकि काली चींटियों में भगवान विष्णु का वास होता है। वहीं अगर काली चींटियां आपके घर में दिखाई दे तो यह मान ले कि भगवान विष्णु की आप पर कृपा बनी है। जैसे ही चींटियां दिखे तो आटा जरूर खिलाएं। कहा जाता है इस उपाय को करने वाले व्यक्ति को बैकुंठ मिलता है और जीवन मरण के इस चक्कर से छुटकारा मिलता है। यदि आपके धन संबंधी परेशानियों से जूझ रहे हैं और मां लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए चींटियों को मीठी रोटी बनाकर खिलाएं। यह उपाय करने से आपके सारे बिगड़ कार्य बन जाएंगे। अगर सपने में चींटी दिखाई तो चींटियों को आटे में चीनी मिलाकर खिलाएं। इससे आपके परिवार पर आने वाले सारी बाधाएं समाप्त हो जाती हैं, आपको धन लाभ होता है। वहीं यदि अगर आपको घर में या घर की छत पर काली चींटियों की कतार दिखे तो समझ ले कि आपका भाग्य चमकने वाला है, पैसों की भरमार होगी। काली चींटियों को चावल में चीनी मिलकर खिलाएं। इस उपाय को करने से व्यक्ति के सौभाग्य में वृद्धि होती है, साथ ही परिवार में सुख शांति और सामंजस्य भी बढ़ता है। अगर आपके घर में अचानक से काली चींटियां दिखने लगे तो उन्हें नारियल के सूखे पाउडर में चीनी मिलाकर खिलाने से नकारात्मक शक्तियों का नाश हो जाता है। नौकरी में स्थायित्व लाने के लिए बादाम पाउडर में चीनी मिलाकर चींटियों को खिलाएं, तुरंत ही नौकरी के योग बनने लगेंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कृपया वीडियो को एक छोटा सा लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।